जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है अपने YouTube channel best study point में। दोस्तों, आज मैं आप लोगों के लिए मैथ का कुछ इंपॉर्टेंट प्रश्न लेकर के आया हूँ और अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट होगा। तो चलिए देर ना करते हुए हम शुरू करते हैं, लेकिन शुरू करने के पहले आपसे मेरा रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पर नए हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें और वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कर दें दोस्तों। तो चलिए देखते हैं पहला प्रश्न। पहला प्रश्न आपका, एक सिपाही किसी चोर के पीछे जाता है जो 100 मीटर दूर है। यदि सिपाही 8 मिनट में 1 किलोमीटर भागे और चोर 10 मिनट में 1 किलोमीटर, तो चोर को सिपाही कितनी दूरी पर पकड़ लेगा? अब देखिए दोस्तों, इसको ध्यान से देखिएगा तभी समझ में आएगा, नहीं तो कुछ भी समझ में आने वाली नहीं है दोस्तों, ठीक है। और पूरा वीडियो वॉच कीजिए। तो सिपाही जो है 8 मिनट में 1 किलोमीटर जाता है, यहाँ पर सिपाही है, ठीक है। ये जो है 8 मिनट में, एक मिनट दोस्तों, 8 मिनट में ये 1 किलोमीटर जाता है, ठीक है। और चोर जो है 10 मिनट में 1 किलोमीटर भागता है, यहाँ पर चोर है दोस्तों, ठीक है। चोर जो है सो 10 मिनट में 1 किलोमीटर भागता है, ठीक है। अब इस इन दोनों के बीच की दूरी जो है सो 100 मीटर है, देखिए यहाँ 100 मीटर दिया हुआ है, ठीक है। चोर और सिपाही के बीच की दूरी 100 मीटर है। अब देखिए पुलिस की चाल देखते हैं। पुलिस की चाल, सिपाही, सिपाही, ठीक है। चलिए पी से लिख दिए हम, पुलिस लिख दिए, ठीक है। पुलिस की चाल, चाल देखिए 1 किलोमीटर है, ये जो किलोमीटर है यानी 1000 मीटर, 1000 मीटर को 8 मिनट में ये जाता है। इसको अगर काटते हैं आप तो चार दूनी आठ और पच्चीस और जीरो, ये कट जाएगा आपका 125 आ जाएगा। तो ये 125 मीटर भागता है एक घंटा में, 125 मीटर, ठीक है। ये पुलिस का हो गया। चोर का सी से लिख दे रहे हैं, थीफ होता है चोर का, तो हम सी से लिख दिए, ठीक है। चोर का चाल, चोर का चाल जो है ये जो है देखिए 10 मिनट में 1 किलोमीटर भागता है, यानी चाल, देखिए एक मिनट दोस्तों, मैं आप लोग को बताता हूँ, चाल बराबर होता है दूरी बटा समय होता है, ठीक है। इस चीज़ को आपको जानना पड़ेगा, मैं हर वीडियो में बता देता हूँ। तो चोर की चाल 1000 मीटर भागने में उसको 10 मिनट का समय लगता है। अब चोर जो है तो 100 मीटर प्रति घंटा भागता है, ठीक है। अब इतना क्लियर हो गया। सिपाही भागता है 125 मीटर प्रति घंटा और चोर भागता है 100 मीटर प्रति घंटा। तो अब पूछ रहा है कि चोर को सिपाही कितनी दूरी पर पकड़ लेगा। देखिए यहाँ चोर को सिपाही कितनी दूरी पर पकड़ लेगा, ये आपका पूछ रहा है। तो समय बराबर, समय बराबर क्या होगा, तो दोनों के बीच की दूरी, ध्यान दीजिएगा दोस्तों, दोनों की बीच की दूरी और दोनों का चालों का अंतर, चालों का अंतर, ठीक है। थोड़ा स्पेस कम होने के कारण दोस्तों थोड़ा सा मैं लिख रहा हूँ इस तरह, चालों का अंतर, ठीक है। जो बोलता हूँ उसको सुनने की कोशिश कीजिए, चालों का अंतर ये हो गया। अब ध्यान दीजिएगा, दोनों के बीच की दूरी कितनी है, तो 100 मीटर है, तो 100 यहाँ लिख दिए। और चालों का अंतर, ये देखिए अंतर, पुलिस चलता है यानी सिपाही चलता है 125 मीटर प्रति घंटा और चोर चलता है 100 मीटर प्रति घंटा, तो अंतर कितना हो गया, तो 25 मीटर हो गया, या 25 से यहाँ भागा दीजिए। अब काट दीजिए तो आपका 4 मिनट आ गया। कितना आया दोस्तों, तो 4 मिनट आ गया। अब बोल रहा है कि चोर सिपाही को कितनी दूरी पर पकड़ लेगा, तो दूरी कितनी दूरी पर पकड़ लेगा, तो ये 100 मीटर दूरी है, ठीक है, और 4 मिनट लगता है, 4 मिनट यानी 400 मीटर पर पकड़ लेगा दोस्तों। तो सही आंसर क्या हो जाएगा, तो 400 मीटर हो जाएगा जाएगा दोस्तों, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और दूसरे प्रश्न को देखते हैं दोस्तों। देखिए दूसरा प्रश्न दोस्तों, दूसरा प्रश्न है आपका, साइकिल सवार ए ने सुबह 7:30 बजे अपनी साइकिल पर 8 किलोमीटर घंटा की चाल से यात्रा शुरू की। 30 मिनट के बाद साइकिल सवार बी ने उसी स्थान से 10 किलोमीटर घंटा की चाल से यात्रा शुरू की, तो बी किस समय ए से आगे निकल जाएगा। चलिए ध्यान दीजिएगा दोस्तों, ए जो है सुबह 7:30 बजे, ठीक है, ए यहाँ मान लिए, ये चलता है सात बज कर के तीस मिनट पर और इसकी चाल है 8 किलोमीटर प्रति घंटा, ठीक है। उसके बाद बोल रहा है 30 मिनट बाद साइकिल सवार बी ने उसी स्थान से 10 किलोमीटर घंटा की चाल से यात्रा शुरू की। अब बी जो है सो इसी जगह से चलना शुरू किया, लेकिन 30 मिनट बाद, ठीक है, यानी 30 मिनट बाद जब ए चल रहा था साढ़े सात बजे, ठीक है, सात बज के तीस मिनट पर, तो बी चल रहा तीस मिनट बाद, यानी ये चलेगा आठ बजे। चलिए इतना क्लियर हो गया दोस्तों। और इसका चाल जो है सो 10 किलोमीटर प्रति घंटा है। कितना है? तो 10 किलोमीटर प्रति घंटा है। इतना क्लियर हो गया दोस्तों। लेकिन एक चीज ध्यान दीजिएगा आप, अब बोल रहा है साइकिल सवार बी उसी स्थान से 10 किलोमीटर घंटा की चाल से शुरू की, तो बी किस समय ए से आगे निकल जाएगा। अब ए जो है साढ़े सात बजे चलता है और बी आठ बजे चलता है, तो ए जब जो है तीस मिनट पहले चला तो तीस मिनट में कुछ दूरी तो और चल चुका होगा। तीस मिनट में जब आठ किलोमीटर एक घंटा में जाता है और ये साढ़े सात बजे चला है, ठीक है, और ये बी जो है आठ बजे चला है, तो तीस मिनट में वो तो चार किलोमीटर चल चुका है, चार किलोमीटर चल चुका है, ठीक है, कौन? ए चल चुका है। इतना क्लियर हो गया, ठीक है। ये जो है तीस मिनट में चार किलोमीटर चल चुका है, आगे बढ़ चुका है। अब देखिए, अब समय बराबर, समय बराबर दोनों के बीच की दूरी, मैं दूरी लिख दे रहा हूं दोस्तों, ठीक है, लेकिन दोनों के बीच की दूरी जो मैं बोल रहा हूं उसको सुनिएगा, और चालों का अंतर, चालों का अंतर, ठीक है, एक मिनट, चालों का अंतर ये होता है। अब यहां आप ध्यान दीजिएगा, बीच की दूरी कितनी है? तो चार किलोमीटर है। कितना है? चार किलोमीटर, क्योंकि ये साढ़े सात बजे चला था, ये आठ बजे चला था, और ये जो है तीस मिनट में चार किलोमीटर चल चुका था। और चालों का अंतर, तो ये चलता था, बी चलता है दस किलोमीटर प्रति घंटा, और ये जो चलता है सो आठ किलोमीटर प्रति घंटा। तब कितना आ गया देखिए, तो ये चार बटा दो, अब इसको काट दीजिए तो दो घंटा आ जाएगा। कितना आ जाएगा? तो दो घंटा। इतना क्लियर हो गया। अब पूछ रहा है बी को किस समय ए से आगे निकल जाएगा, तो बी चलता था आठ बजे, देखिए आठ बजे है, आठ बजे चला है, तीस मिनट बाद चला है, ए से तीस, ए साढ़े सात बजे और बी चलता था आठ बजे, तीस मिनट बाद। तो बी किस समय ए से आगे निकल जाएगा? तो आठ प्लस दो यानी दस बजे, ठीक है। कितने बजे दोस्तों आगे निकल जाएगा? तो दस बजे। यही आपका आंसर हो गया। तो सही आंसर क्या हो गया? तो डी नंबर हो गया दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं और तीसरे प्रश्न को देखते हैं।
देखिए तीसरा प्रश्न दोस्तों। दोस्तों सुबह में मैं आप लोगों के लिए 10 बजे वीडियो अपलोड कर दूंगा और शाम में 6 बजे दोस्तों, ठीक है। आप लोग सुबह भी वीडियो देख लिया कीजिए, उस बहुत ज़्यादा फायदा होगी। दोनों टाइम आप लोग चलिए मैथ पढ़ लीजिए, क्योंकि बहुत सारे लोगों का मैथ कमज़ोर है दोस्तों, ठीक है, उसको मजबूत कीजिए आप लोग, मैथ से भागिए नहीं आप लोग। चलिए ठीक है, तीसरे प्रश्न को देखते हैं। दो व्यक्ति एक ही जगह से निकल कर क्रमशः चार किलोमीटर घंटा और 4.5 किलोमीटर घंटा की दर से चलते हैं। दोनों में 8.5 किलोमीटर का फासला होने के लिए एक ही दिशा में चलते समय कितना समय लेंगे? चलिए इसको देखिए दोस्तों ध्यान से। अब मान लीजिए एक एक व्यक्ति ए है, दो व्यक्ति बोला है, एक व्यक्ति ए है जो चार किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से, ठीक है, चलता है, और बी जो है सो देखिए 4.5 किलोमीटर प्रति घंटा के चाल से चलता है, 4.5 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चलता है, ठीक है। अब बोल रहा है कि दोनों में 8.5 किलोमीटर का फासला होने के लिए एक ही दिशा में चलते समय, दोनों एक ही दिशा में चल रहा है दोस्तों, ठीक है। और एक ए का चाल है चार किलोमीटर प्रति घंटा, बी का चा, चाल है 4.5 किलोमीटर घंटा। अब चालों में अंतर, चालों में अंतर बराबर 4.5 घटाओ चार बराबर पॉइंट पाँच किलोमीटर प्रति घंटा। इतना क्लियर हो गया दोस्तों। अब पूछ रहा है कि कितना चलते समय कितना समय लगेगा। अब समय हमको निकाल निकालना है। समय बराबर दूरी बटा चाल होता है, दूरी बटा चाल। हम सारे वीडियो, दो वीडियो इसके पहले मैं अपलोड कर चुका हूँ दोस्तों, उसको भी देख लें आप लोग, ठीक है। तो दूरी हमारा कितना है, तो दूरी हमारा देखिए 8.5 किलोमीटर है, 8.5 किलोमीटर। और चार चाल क्या है, तो चाल क्या है पॉइंट पाँच किलोमीटर प्रति घंटा। अब इस पॉइंट से इस पॉइंट काट को काट दीजिए, पाँच से कट जाएगा ये सत्रह, सत्रह पचे पचासी, तो कितना समय लग जाएगा दोस्तों, तो सत्रह घंटा लग जाएगा। यही आपका आंसर हो जाएगा। तो सही आंसर क्या हुआ, तो सत्रह घंटा हुआ दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगले प्रश्न को देखते हैं।
अब चौथे नंबर प्रश्न देखिए दोस्तों, फोर्थ नंबर, ध्यान दीजिएगा दोस्तों, आप लोग पूरा वीडियो वॉच कीजिए तभी फायदा होगी दोस्तों, ठीक है। आधा देख करके भागते हैं उससे कोई फायदा होने वाले नहीं है। चलिए देखिए, एक चोर अपराह्न दो तीस बजे कार चुराकर 60 किलोमीटर घंटा की गति से भागता है। चोरी का पता अपराह्न तीन बजे लगता है और कार मालिक दूसरी कार से 75 किलोमीटर घंटा की गति से जाता है। वह चोर को कितने बजे पकड़ लेगा? चलिए ध्यान से देखिएगा दोस्तों। चलिए अब चोर जो है अढ़ाई बजे कार चुरा कर भागता है। यहाँ से यहाँ ये चोर है, ये जो है यहाँ पर चोर है और यहाँ पर जो है सो मालिक है, कार का मालिक है, ठीक है, कार का मालिक है। और ये जो है अढ़ाई बजे भागता है। कितने बजे? अढ़ाई बजे भागता है, दो बजकर के तीस मिनट पर। और इसकी चाल है साठ किलोमीटर प्रति घंटा। इसकी चाल कितनी है दोस्तों? तो साठ किलोमीटर प्रति घंटा। और चोरी का पता तीन बजे लगता है, ठीक है, चोरी का पता तीन बजे चल लगता है। तो मालिक का, का क्या करता है, दूसरी कार से पचहत्तर किलोमीटर घंटा की चाल से चलता है। ये जो है सो तीन बजे चलता है। कितना बजे? तीन बजे। और पचहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चलता है। इतना क्लियर हो गया कि मालिक तीन बजे चलता है, चोर अढ़ाई बजे जो सो भाग चुका है। और ये साठ किलोमीटर घंटा से भागता है चोर, और मालिक जो है पचहत्तर किलोमीटर घंटा से, ठीक है। तो पूछ रहा है चोर को कितने बजे पकड़ लेगा, ठीक है। तो चोर जो है तो तीस मिनट में कुछ तो भाग चुका होगा, क्या कि तीन बजे मालिक इसका चल रहा है, ठीक है। तो कितना भाग गया होगा? तो तीस मिनट पहले तो चोर का चाल है साठ किलोमीटर प्रति घंटा। तो यहाँ देखिए ये तीन बजे चला था, ये अढ़ाई बजे चला चला था, दो तीस में चला था। तीस मिनट में एक घंटा वो साठ किलोमीटर भागता है चोर, तो आधा घंटा में तो ये तो तीस किलोमीटर भाग चुका है। कितना भाग चुका है दोस्तों? तीस किलोमीटर दूर भाग चुका है चोर। इतना तो आप लोग को क्लियर हो गया। अब देखिए समय बराबर, समय बराबर दूरी बटा चाल होता है, दूरी बटा चाल। तो दूरी हमारा कितना है? तो दूरी है तीस किलोमीटर, और चाल हमारा हमारा कितना है? तो चाल जो है तो इसका अंतर हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे चालों का अंतर लिखना चाहिए, चालों चालों का अंतर, ठीक है।
तो ये 75 किलोमीटर प्रति घंटा भागता है मालिक, और चोर भागता है 60 किलोमीटर घंटा, यानी कितना अंतर आ जाएगा, तो 15 किलोमीटर। ठीक है, अब इसको काट दीजिए, यानी दो बार में दो घंटा हो गया। ठीक है, यहाँ आप लोग को समझ में आ जाना चाहिए दोस्तों, ये जो पंद्रह लाए हैं, किसी ए, मालिक भागता पचहत्तर किलोमीटर घंटा और चोर भागता साठ किलोमीटर घंटा, इसी को चालों का अंतर यहाँ हम ना घटा करके यहीं आपको हम घटा दिए हैं। ठीक है, पचहत्तर में साठ घटा दिए जो कि पंद्रह आया है, तो दो घंटा लगा। ठीक है, तो वह चोर को कितने बजे पकड़ लेगा, यही है प्रश्न। तो तीन बजे मालिक भागता है, देखिए तीन बजे भागता है, तो मालिक तीन बजे भागता है और दो घंटा और लगता है उसको, तो कितने बजे पकड़ लेगा, तो पाँच बजे पकड़ लेगा दोस्तों। ठीक है, यही आपका आंसर हो गया। तो सही आंसर क्या हो गया, पाँच बजे। चलिए, मैंने जो समझाने का कोशिश किया दोस्तों, मुझे उम्मीद है आप लोग को समझ में आ गया होगा। ठीक है, चलिए, तो चोर को मालिक कितने बजे पकड़ लेगा, तो पाँच बजे पकड़ लेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगले प्रश्न को देखते हैं। चलिए आगे अगले प्रश्न को देखते हैं दोस्तों। अब पांचों प्रश्न देखिए, पांचवा प्रश्न है दोस्तों आपका, 50 किलोमीटर घंटा की गति से चलती हुई कार के आगे एक बस 30 किलोमीटर घंटा की चाल से चल रही है। यदि उस कार को बस को पकड़ने में 15 मिनट लगते हैं तो वह दोनों कितने किलोमीटर की दूरी पर है। अब दूरी पूछ दे रहा है दोस्तों, ठीक है, ध्यान दीजिए। 50 किलोमीटर घंटा चलती हुई कार, कार की चाल जो है, यहाँ पर कार है दोस्तों, ठीक है, यहाँ पर मान लीजिए कि आपकी कार है, ठीक है, यहाँ कार है और ये 50 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चल रही है, 50 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चल रही है और बस जो है 30 किलोमीटर घंटा की चाल से चल रही है। बस हमारा जो है, बस यहाँ है, ठीक है, ये जो है 30 किलोमीटर घंटा की चाल से चल रही है। यदि उस कार को, कार को बस को पकड़ने में 15 मिनट लगते हैं, कितना समय लगता है दोस्तों, तो 15 मिनट, ठीक है, तो दोनों कितने किलोमीटर की दूरी पर है, यही पूछ रहा है कि इसके बीच की दूरी कितनी है, यही दूरी पूछ रहा है दोस्तों। अब क्या कीजिए, दूरी बराबर, दूरी बराबर चालों का अंतर, जब भी आगे पीछे इस तरह जब भी प्रश्न रहे दोस्तों तो चाल का अंतर हमेशा कीजिएगा, क्योंकि इस पीछे वाले को अगले वाले को पकड़ना रहता है, चालों का अंतर, ठीक है, अंतर गुने समय, यही इसका फार्मूला है। अब जो है ये बस कार की चाल है 50 किलोमीटर घंटा और इसकी चाल जो है बस की 30 किलोमीटर घंटा, इसको ब्रैकेट में बंद कर दीजिए। गुने समय, समय कितना है तो 15 मिनट है। देखिए यहाँ 15 मिनट लिखा हुआ है, ठीक है, ये 15 मिनट। अब ये मिनट में है तो इसको घंटा बदलने के लिए 60 बटा में 60 कर दीजिए, ठीक है। अब क्या कीजिए, इसको घटाइए 50 में 30 तो 20 आ जाएगा और ये 15 बटा 60 आ जाएगा। अब इसको काटिए, 20 तिया 60 और तीन पचे पंद्रह, ठीक है, कितना आया तो 5 आया, तो 5 किलोमीटर, ठीक है। तो दूरी कितनी है दोस्तों, तो इन दोनों के बीच की दूरी 5 किलोमीटर है। यही आपका आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं दोस्तों, ठीक है। चलिए छठा प्रश्न देखिए दोस्तों, एक मिनट। छठा प्रश्न है आपका, एक जीप एक कार का पीछा कर रही है जो जीप से 5 किलोमीटर आगे है, उनकी चाल क्रमशः 90 किलोमीटर घंटा तथा 75 किलोमीटर घंटा है। जीप कार को कितने मिनट के पश्चात पकड़ लेगा? अब समय पूछ रहा है दोस्तों, ठीक है, लेकिन कुछ कोई भी हड़बड़ाने की बात नहीं है, सिंपल सा प्रश्न दोस्तों। जीप जो है सो कार का पीछा कर रही है, अब यहाँ जीप है, ठीक है, और यहाँ मान लीजिए कार है, ठीक है। जीप पाँच किलो पीछा करिए, जो जीप से पाँच किलोमीटर आगे है, जीप से कार जो है सो ये पाँच किलोमीटर आगे है। कितना किलोमीटर? तो पाँच किलोमीटर आगे है। और उनकी चाल क्रमशः नब्बे किलोमीटर प्रति घंटा है। जीप जो है नब्बे किलोमीटर प्रति घंटा से चल रही है और कार हमारा पचहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा से चल रही है, ठीक है। यहाँ तक क्लियर हो गया दोस्तों। अब पूछ रहा है कि कितने मिनट के पश्चात पकड़ लेगी, तो समय बराबर, समय बराबर दूरी बटा चालों का अंतर। अभी बताए कि इस तरह प्रश्न में हमेशा चाल का अंतर कर दीजिएगा दोस्तों, चालों का अंतर, अंतर। अब देखिए दूरी कितना है तो पाँच किलोमीटर है, यही है ना दोस्तों। देखिए यहाँ भी लिखा हुआ है पाँच किलोमीटर। अब यहाँ पाँच लिखिए और चार चालीस का कितना है, ये नब्बे किलोमीटर की स्पीड से भागता है, ये पचहत्तर किलोमीटर के स्पीड से भागता है, तो अंतर कितना आ गया तो पंद्रह किलोमीटर घंटा, ठीक है। अब इसको काट दीजिए, पाँच एकम पाँच और पाँच तिया पंद्रह, कितना आ गया?
एक बटा तीन आ गया। लेकिन इसको जो है मिनट में बदलने के लिए साठ से गुना करना पड़ेगा। इसको तीन से काट दीजिए, ये बीस बार में तो बीस मिनट आ जाएगा दोस्तों। तो सही आंसर क्या हो जाएगा इसका? तो बीस मिनट, यही आपका आंसर हो गया। चलिए दोस्तों, अगर आप लोग को वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें और वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कर दे दोस्तों। कल सुबह मिलते हैं दस बजे और शाम में आपका छः बजे वीडियो अपलोड हो जाएगी दोस्तों। चलिए thank you.